हरे कृष्णा, आज हम बैंगन की सब्ज़ी बनाएंगे ढाबा स्टाइल, वो भी बिना लहसुन और प्याज के। ये कम मसाले में जल्दी बन जाता है और काफ़ी स्वादिष्ट भी है। हमने यहाँ पे चार लंबा बैंगन लिया है, हम चाहे तो कोई भी वैरायटी का बैंगन इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम इस तरीके से बीच में काट लेंगे और फिर बाद में हम थोड़े छोटे टुकड़े करेंगे, यानी कि एक डेढ़ से दो इंच तक हम काट लेंगे। बैंगन में हम स्लिट करेंगे ताकि मसाला अच्छी तरह से अंदर तक जाए। मैंने यहाँ पे इसका थोड़ा थोड़ा डंठल रखा है, हम चाहें तो इसे पूरी तरीके से निकाल सकते हैं। इस तरीके से अगर हम बीच में स्लिट करते हैं तो कभी-कभी अंदर भी हमको अच्छी तरह से पता चलता है कि कुछ कीड़ा कुछ होगा तो हम उसे निकाल सकते हैं। बैंगन को Marinate करने के लिए हम यहाँ पे एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधी छोटी चम्मच हल्दी, इन तीनों को मिक्स करके हम इसे हर एक बैंगन में अच्छी तरह से रब करेंगे। अ, हमारे पास अगर टाइम नहीं है तो हम इसे अच्छी तरह से पूरा कोट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इस तरीके से प्रेफर करती हूँ, एक एक बैंगन में डाल के उसे साइड में रखती हूँ दस से पंद्रह Marinate करने को टाइम नहीं है तो नो प्रॉब्लम, हम इसे तुरंत भी बना सकते हैं।
और अगर
हमारे बैंगन को हमने अच्छी तरह से मसाला डाल के रख दिया है। अब हम इसे दस से पंद्रह मिनट साइड में रख देंगे। तब तक हम इसके मसाले देख लेते हैं। एक मीडियम टमाटर यहाँ पे हम प्यूरे या ग्रेट करके ले सकते हैं। चाहे तो हम डेढ़ मीडियम टमाटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन उस वक्त Amchur pwd अवॉइड कीजिएगा। ड्राई मसाला लेंगे, तीन चौथाई छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हम चाहे तो तीन चौथाई छोटी चम्मच भी डाल सकते हैं, स्पाइस लेवल हमारे ऊपर है, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच और फिर दो चुटकी Garam masala pwd, तीन चुटकी हींग, एक चौथाई छोटी चम्मच और फिर दो चुटकी हल्दी, दो चुटकी Amchur pwd. अगर हम डेढ़ मीडियम टमाटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो Amchur pwd अवॉइड कीजिएगा। सो यहाँ पे हमने Dry masala pwd को मिक्स करके रख लिया है। अब दूसरा Ingredients देख लेते हैं। आधी बड़ी चम्मच बेसन, दो से तीन बड़ी चम्मच हरा धनिया, तीन चौथाई छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट और दो छोटे चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट। एक पैन में हम डेढ़ से दो बड़ी चम्मच तेल गर्म होने रखेंगे। हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें बैंगन को शैलो फ्राई करेंगे। हम इसे स्लो नहीं तो मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से सत्तर से अस्सी परसेंट तक ही फ्राई करेंगे। चाहे तो हम इसे कवर करके भी फ्राई कर सकते हैं या तो खुला फ्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे खुला फ्राई कर रही हूँ, ढक्कन नहीं डाल रही हूँ। दोनों साइड भी हम इसे फ्राई करेंगे। बैंगन को हमने पलट दिया है, तो यहाँ पे मुझे तेल की थोड़ी कमी महसूस हुई, तो इसलिए मैंने एक छोटी चम्मच तेल डाला। हमारी सारी बैंगन फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल के साइड में रख देंगे। उसी कढ़ाई में हम दो बड़ी चम्मच तेल गर्म होने रखेंगे।
तीन चौथाई छोटी चम्मच साबुत जीरा, इसे अच्छी तरह से फ्राई होने दें। अदरक का पेस्ट डाल के हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे ढक कर टमाटर के सारे कच्चापन निकलने तक अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। देखिए टमाटर अच्छी तरह से पक चुका है, तेल भी काफ़ी अच्छी तरह से आ चुका है। बेसन डालेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करके इसके कच्चापन जाने तक हम इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। ये बस एक से दो सेकंड में फ्राई हो जाएगा। ड्राई मसाला डालकर मिक्स कर लेंगे। अब ये मसाला ना चले इसलिए हम इसमें पानी डालेंगे, लेकिन गर्म पानी, यहाँ पे ठंडा पानी बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। पानी हमें जिस तरह से कंसिस्टेंसी चाहिए उस हिसाब से हम पानी डाल दें। देखिए अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा कोतमीर डालेंगे। यहाँ पर अब थोड़ा ग्रेवी पानी पानी लग रहा है तो इसे ढककर हम जस्ट एक से दो मिनट तक अच्छी उबाल आने देंगे। उबाल अच्छी तरह से आ चुका है। अब हम इसमें हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लें। फिर से ढककर हम उसे एक उबाल और आने देंगे और इसमें हरी मिर्च जो डाला है वो भी अच्छी तरह से मसाले में घुल जाएगा। एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए ग्रेवी का कंसिस्टेंसी भी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। हमें जिस तरीके का कंसिस्टेंसी चाहिए उस उस हिसाब से हमें पानी डालना है। फ्राई किया हुआ बैंगन डालेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लें। हम यहाँ पे नमक का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी जब बैंगन को Marinate किया था उस वक्त हमने नमक काफ़ी लिया था। सारी बैंगन को अच्छी तरह से मसाले के साथ कोट कर लेंगे। देखिए अब एक उबाल भी आ चुका है। उबाल आने के बाद हम इसे ढककर थोड़ा सा पकने देंगे ताकि मसाला अच्छी तरह से बैंगन को कोट हो जाए और हमने जो सत्तर अस्सी परसेंट कुक किया था वो भी पूरा हंड्रेड परसेंट में बैंगन कुक हो जाएगा। बीच बीच में हम इसे हिलाते रहेंगे। देखिए हमारा ग्रेवी का कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी हो गई, अच्छा गाढ़ा हो चुका है ना। यहाँ पर भी अगर हमें थोड़ा ग्रेवी चाहिए तो हम पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन गर्म पानी। मैं इतना ही ग्रेवी प्रेफर करती हूँ तो इसलिए मैंने आज इतना ही रखा है। ठंडा होने के बाद ये और थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। फाइनली हम इसमें हरा धनिया डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमारा बैंगन का सब्जी ढाबा स्टाइल रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना। बस एक बार ये सब्ज़ी बनाएंगे तो घर वाले सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे। हम इसे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, चपाती, Roti, राइस, जीरा राइस, कोई भी फ्लेवर्ड राइस के साथ, फुल्का, paratha. आज हम इसे अजवाइन के पराठे के साथ सर्व करेंगे। तो चलिए अजवाइन का paratha का रेसिपी देखते हैं। अजवाइन का paratha बनाने के लिए हमने एक बाउल में दो कप होल व्हीट फ्लावर यानी कि गेहूं का आटा, आधी छोटी चम्मच नमक, एक छोटे चम्मच अजवाइन हाथों से क्रश करके डालेंगे। तेल मैं यहाँ पे नहीं डाल रही हूँ, लेकिन अगर आप लोग को डालना है तो आप डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब पानी
पानी डालकर हम इसे अच्छी तरह से गूंद लेंगे। जैसे हम रेगुलर चपाती का आटा गूंदते हैं वैसे ही हमें इसे गूंदना है। आटा अच्छी तरह से गूंद के हो जाने के बाद हम इसमें बस आधी छोटी चम्मच तेल लगाकर उसे ढक्कन लगाकर साइड में रखेंगे 10 से 15 मिनट। Roti बनाने से पहले हमें 10 से 15 मिनट साइड में रखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम ये स्टेप करते हैं तो हमारा Roti काफ़ी अच्छा सॉफ्ट बनता है। 10-15 मिनट के बाद हम इसे फिर से थोड़ा सा गूंद लेंगे, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है गूंदने की। इसके पेड़े बनाएंगे। हम आज यहाँ पे Varieties of Paratha बनाएंगे। सो पहला तरीका है, इसे अच्छी तरह से एक पूरी चपाती के तरह हमने बेल लिया है। इस चपाती के ऊपर हम थोड़ा सा तेल पूरी जगह पे स्प्रेड कर देंगे और अब सूखा आटा जो है उसे अच्छी तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। ज़रा सा आटा लेना है। आटा यहाँ पे छिड़कना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर हम आटा छिड़केंगे तो जब फाइनली जब Roti बनाते हैं तभी उसके जो लेयर्स है, जो लच्छा है, वो अच्छी तरह से आएगा। अब हम उसे एक छुरी के मदद से जस्ट ये जो बीच में का सेंटर पार्ट लेके हम उसे इस तरह से एक जगह पे से स्लिट कर देंगे, ऐसे काट देंगे। और अब हम उसे इस तरीके से ट्रायंगल फोल्ड करेंगे। अब इसे सूखे आटे में अच्छे से डिप करके हम उसे paratha बेल लेंगे। अब नॉर्मल Roti या पराठे के जैसा हम इसे अच्छी तरह से सेक देंगे, तेल लगाकर या घी लगाकर। दूसरे तरीके का paratha बनाएंगे। यहाँ पर हम इसे बेलेंगे एकदम बड़ा Roti के साइज़ पे नहीं, थोड़ा सा मीडियम Roti के साइज़ पे बेलेंगे। थोड़ा सा तेल पूरी Roti पे स्प्रेड करेंगे और अब हम इसमें ड्राई फ्लावर जो है आटा उसे छिड़क देंगे। Roti को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। यहाँ पर भी हम ज़रा सा तेल स्प्रेड करेंगे और सूखा आटा डालकर और एक फोल्ड करेंगे। यहाँ पे भी हमने ट्रायंगल शेप दिया है। अब इसे अच्छी तरह से बेल लेंगे और एज यूजुअल फ्राई करेंगे। तीसरे तरीके का paratha, एक बड़ी Roti बेल लेंगे, थोड़ा सा तेल पूरी Roti पे स्प्रेड कर देंगे। अब सूखा आटा पूरी Roti पे स्प्रिंकल कर देंगे। हम इसे फ़ैन की तरह फोल्ड करेंगे, यानी कि साड़ी की प्लीट कैसे हम फोल्ड करते ठीक उसी तरह से हमें फोल्ड करना है इसे। अब इसे थोड़ा सा स्लाइटली हम खींचेंगे, ज़्यादा नहीं, और फिर बाद में इस तरीके से हम रोल करेंगे उसको। और जो लास्ट का पार्ट है, जो कॉर्नर का पार्ट है, उसे हम इस तरीके से ऊपर उसको चिपका देंगे। अब प्रेस करेंगे। अब इसे भी सूखे आटे पे डिप करके एज अ paratha हम बेल लेंगे और फ्राई कर लेंगे।
पराठे का चौथा तरीका, मीडियम या तो बड़ी Roti पे लेंगे, तेल अच्छी तरह से स्प्रेड करेंगे, सूखा आटा छिड़क देंगे। एक छुरी की मदद से सेम सेंटर से लेके आधा ही Roti को काटना है नीचे तक और फिर उसे रोल करते जाना है। ये कोन के शेप की तरह होगा। अब ऊपर के पार्ट को प्रेस कर लेंगे। जिस तरीके से दिखाया है बस उसी तरीके से हमको प्रेस करना है। अब हम इसे भी सूखे आटे पे डिप करके अच्छे से paratha बेल लेंगे और सेक लेंगे। अब पांचवा टाइप का paratha, इस आटे में मैंने ज़रा सा हल्दी मिलाया है ताकि रंग काफ़ी अच्छा आ जाए। तो इसे हमने अच्छी तरह से बड़ी Roti जैसे बेल लिया है। अब इसमें ज़रा सा तेल डालेंगे और फिर इसमें एक चुटकी Amchur pwd, एक चुटकी धनिया पाउडर, दो चुटकी लाल मिर्च का पाउडर और फिर एक चुटकी हल्दी। और फिर बाद में इसे अच्छी तरह से हम सारे Roti में स्प्रेड कर लेंगे। अब इसे छुरी की मदद से हम काट लेंगे। जिस तरह से दिखाया है बस उसी तरह से हम काट लेंगे। हमें सिर्फ Roti के बीच के जो पार्ट है उसे काटना है और साइड के जो Roti के पार्ट है उसे हमें काटना नहीं है। और फिर बाद में इसे अच्छी तरह से हम रोल करेंगे। इसे हम प्लेन ऐसे ही खा सकते हैं, या तो जो चाय पीते हैं वो चाय के साथ ले सकते हैं और या तो दूध के साथ भी ले सकते हैं या किसी साइड डिश के साथ, कोई सब्ज़ी के साथ भी इसे खा सकते हैं। इसे हम पराठे की तरह बेलेंगे और फिर फ्राई करेंगे तवे पे। मैं इस कलरफुल Roti का लच्छे दिखाती हूँ। देखिए लच्छे कितने अच्छे तरह से दिख रहा है, लेयर्स लेयर्स। सो ये खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट रहता है। इसे हम प्लेन बना रहे हैं, जिसे paratha काफ़ी हैवी होता है, जिसे पसंद नहीं है, तो बस इस तरीके से प्लेन अजवाइन का Roti बना लेंगे हम एंड फ्राई करेंगे।
तो आज हम हमारे बैंगन की सब्ज़ी को जो Varieties of Ajwain का paratha बनाया है उसके साथ सर्व कर रहे हैं। तो चलिए Lord Krishna को आज भोगा ऑफर करेंगे, तुलसी के पत्ते रखेंगे। हरे कृष्णा।